अपनी मदर के साथ गार्डन में गूम रहा था अब गूमते गूमते अपने दिमाग में कोशन आया और वो अपनी मदर को कोशन पूछता है डेविन आस्केज मदर वाट इस दे लेंड मेड अफ वो महाँ पे कोशन क्या पूछता है अपनी मम्मी को कि जो हमारी लेंड है वो किससे बनी हुई है अब मदर रिप्लाइज डू यू सी दसन एवरी क्या आप सन को पूरे दिन देखते हो दसन टू है जो फैमिली विच इस नोन आज दो सोलर फैमिली अपना जो अर्थ है वो भी क्या है एक सोलर फैमिली का मेंबर है है अब जो इसके अंदर जो मोस्ट हमारा इंपोर्टेंट पॉइंट क्या है अर्थ का अमंग अल्द मेंबर होते हैं उसका एक अलग अलग तेमपरेचर होता है वाटर एर सब जगे आपको सुटियेबल लिविंग बिंग्स को महाँ पे मिल जाता है अब यहाँ पे है उसने का भला बिलिव देट तो पार्थ है वो जो हमारे सन का जो पार्थ है वो क्या है एक कोलिजन है जो अर्थ कर थू होता है at the time of his origin it was the form of a fireball जो सन है वो क्या है एक हमारा fireball है the fireball start to cool down slowly जैसे वो fireball होता है cool down होता है slowly the many elements of the earth got transformed into liquid and further into the solid form और जो जैसे जैसे वो ठंडा होता है वैसे क्या होता है जो liquid form की जो चीज़ होती है वो solid form में होने लगती है during this process the elements which got transformed into the solid are known as lithosphere और जो एक transformation क्या होता है जो elements जो transform होते है solid के अंदर उस transformation को हम क्या बोलते है lithosphere बोलते है the elements which got transformed into liquid are known as hydrosphere और जो elements transform liquid के अंदर होते हैं उसे हम क्या बोलते है hydrosphere The element which transform into the gaseous called the atmosphere और जो भी elements gaseous के अंदर transform होते हैं उसे हम क्या बोलते हैं Atmosphere बोलते हैं Above all the living worlds which developed due to the land, water, air come to known as the biosphere और जो सारे के सारे क्या होते हैं हमारे living world के अंदर जो आपको land पर देखने मिलते हैं Water पर और जो air के उपर देखने मिलते हैं उसके उपर उसे क्या बोलते हैं Biosphere बोलते है In this way the four spares came into the extends on the earth जो हमारे इस four के four जो extends है वो सारे के सारे आपको figure में देखने मिल रहे हैं जैसे कि यहाँ पर atmosphere, biosphere, hydrosphere, lithosphere चारो के चारो spares आप इस photo में आप देख सकते हो अब अब आज हम जो इसके अंदर जो इसमें चार टॉपिक में साज हम दो टॉपिक पढ़ेंगे जोसका फर्स टॉपिक है लिथो स्फियर और चैकंड टॉपिक है अब आप जहां पर हम रहते हैं उसे क्या बोलते है लिथो स्फियर अब लिथो का मतलब क्या है रोक और स्पियर का मतलब है अब जो हमारा जो अपर जो है पाट उससे किस से बना हुआ है जो हमारे पाट है पूरे इसमें कितना पर्सेंटेज कवर किया हुआ है 29% और किया हुआ है इसस लियर और लब सिह 54 kilometres तो हंदalom किलोमेटर थिक और यह कितनी थिक लियर रहे इसकी 64 kilometres तो थिक लियर है इसकी64 Kate例29geb 008 a.o अधसीव्यर थिकनेस और तो होन एस आधक तीकनेस और जो सारे किसारे जो दिकनेस होती है वो हर एक जगे सेम होती है नहीं Similarly, their interior and the exterior do not have their identical physical features और इसका क्या होज़ा जो interior और जो exterior होता है उनका क्या होता है उनके पास जो identical physical features नहीं होता है It is a most made up of a substance like soil and rocks और जो यह substance होते हैं किस से बने गए होते हैं Soil and Rock से बने गए होते हैं The land forms like the mountain, plateaus, plains and the valley are seen on the lithosphere अब आप जो lithosphere उसके उपर आपको क्या देखने मिलता है Mountain हो गए, plateaus हो गए, plains हो गए, valleys हो गए यह सारी चीज़े हमें lithosphere पे देखने मिलती है The temperature increase as we move towards the center of the earth The molten rock in the interior of the earth are known as magma अब जो हमारा temperature है वो आप जैसे के center of earth के side बढ़ते जाओंगे वैसे के वैसे क्या होगा बढ़ता जाएगा और जो molten rocks होते हैं इंटीर of the earth के उसे हम क्या बोलते हैं Magma बोलते है There are many gases present in the interior of the earth which rise up with the pressure and the heat अब वहाँ पे बहुत सारी gases होती है interior of the earth के अंदर और वो क्या होती है rise up भी होती है pressure से और उसमें heat भी जादा होती है but the pressure of the rock of the surface of the earth is equally strong और साथ ही साथ क्या है जो rock का जो pressure होता है अर्थ के उपर वो भी क्या होता है एकदम strong होता है thus balance between the two is maintained और जो क्या होता है दोनों के बीच में balance हमेशा maintained रहता है so the crust of the earth does not break और इससे क्या होता है जो balance maintained रहता है तो उसे क्या होता है जो earth का crust होता है वो कभी break होता है नहीं when the balance between the two is not maintained the crust break as a volcano erupts और कभी भी अगर balance इन दोनों में नहीं होता तो उस time क्या होता है हमारा volcano burst होता है वहाँ से erupts होता है जब भी दोनों का ममा how is the lithosphere used to us अब जो devinta वो वापी से पूसता है उसकी ममी को question पूसता है वो क्या question पूसता है how is the lithosphere useful to us कि हमें जो lithosphere है वो किस तरीके दे use होता है where can we construct our home if the lithosphere is not there कि अगर वो बोलता है कि अगर lithosphere नहीं होता तो हम हमारा घर कहां पे बनाते हैं जानाते हैं without lithosphere how can we get water to drink agriculture for food minerals for industries and the forest उसके दिमाग में और सारे question चलते हैं third question क्या आता है वो बलता अगर without lithosphere नहीं होता तो हम हमें पीने को क्या मिलता agriculture जो food है महां में कहां से मिलता minerals जो industries में minerals होते हैं वो कहां से मिलता है यह forest है उसका क्या होता अब अब आपको में एक्टिविटी देरा draw a picture displaying all the details you observe on lithosphere based on your conversation meditation